हेलो प्यारे बच्चों, बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय naitik shiksha के सप्ताह छः की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि E D M C के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है आत्मनिर्भरता। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। बच्चों क्या तुम जानते हो आत्मनिर्भर शब्द का मतलब है अपने कामों, अपनी ज़रूरतों के लिए दूसरों पर नहीं, खुद पर ही निर्भर होना। तो बच्चों आज हम आत्मनिर्भर होना किसे कहते हैं, इस पर एक कहानी पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। कहानी बहुत पुरानी है, पुरानी समझिए सौ डेढ़ सौ साल पुरानी कहानी। एक रेलवे स्टेशन जहां अधिक भीड़ भाड़ नहीं थी, बहुत लोग वहां पर नहीं आते जाते थे, कम ही लोगों का आना और कम ही लोगों का जाना उस रेलवे स्टेशन पर होता था। रेलवे स्टेशन पर एक गाड़ी आती है और उस गाड़ी से एक नौजवान लड़का उतरता है। उस लड़के के पास एक छोटा सा संदूक था। स्टेशन पर उतरते ही लड़के ने इधर उधर देखा। इधर उधर देखकर कुली को आवाज़ लगानी शुरू कर दी, कुली कुली कुली। वहाँ कोई नहीं था क्योंकि छोटा सा स्टेशन था, ज़्यादा लोग वहाँ उतरते नहीं थे, तो कुली की ज़रूरत भी नहीं थी। यह देखकर लड़का बहुत परेशान हो गया। परेशान इसलिए क्योंकि वह जो छोटा सा संदूक उसके हाथ में था उसको उठाएगा कौन। शायद उसको आदत नहीं थी अपना सामान उठाने की। इतने में ही एक पैंतालीस से पचास साल की उम्र का आदमी, जिसने धोती कुर्ता पहना हुआ था, उस लड़के के पास से गुजरा। अब लड़के ने उसे ही कुली समझ लिया और बुलाया, कुली उठाओ मेरा सामान। धोती कुर्ता पहने हुए आदमी ने भी चुपचाप उसका संदूक उठा लिया। अब उस नौजवान ने कुली को अपने पीछे चलने का इशारा किया और चल पड़ा। अपने घर पहुंचकर उसने अपना सामान रखने को कहा और कुली के हाथ में कुछ पैसे देने लगा, लेकिन कुली ने वह पैसे लेने से बिल्कुल मना कर दिया और उस नौजवान से कहा, धन्यवाद, पैसों की मुझे ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी तुम देना ही चाहते हो तो बस एक वादा करो कि आगे से तुम अपना काम स्वयं ही करोगे। और ऐसा कहकर वह आदमी वहां से चला गया। नौजवान बिल्कुल एकटक हैरान होकर उस आदमी को देखता रह गया। अगले ही दिन उस आदमी की तस्वीर उस नौजवान लड़के ने देखी, तो जब उसने आसपास लोगों से पूछा तो उसे पता चला कि असल में वह आदमी बहुत बड़े विद्वान ईश्वर चंद विद्यासागर थे।
उस नौजवान ने कभी ईश्वर चंद्र विद्यासागर का नाम नहीं सुना था। देखने की तो बात दूर ही है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर अपने समय के बहुत बड़े समाज सेवक थे, जिन्होंने सभी लोगों के लिए बहुत बड़े काम किए थे। अब उस नौजवान को बहुत पछतावा हुआ। कहते हैं ना कि हर एक की ज़िंदगी में एक ऐसा पल आता है जो उसको बिल्कुल बदल कर रख देता है, उसकी सोच बिल्कुल बदल जाती है। शायद उस लड़के के लिए वह पल था जब उसकी सोच बिल्कुल बदल गई। यह कहानी है जो हमें यह बताती है कि अपना काम स्वयं करना यानी आत्मनिर्भर होना कितना ज़रूरी है। तो बच्चों, सभी को अपना कार्य स्वयं करना चाहिए, स्वयं पर ही निर्भर होना चाहिए, ना कि दूसरों पर। बच्चों, ये पिक्चर है ईश्वर चंद्र विद्यासागर की। ये हैं ईश्वर चंद्र विद्यासागर, जिनकी कहानी तुमने अभी सुनी। इनके बारे में और जानकारी एकत्रित करो, इकट्ठा करो, अपने साथियों को बताओ। क्या तुम्हें पता है कि आत्मनिर्भरता को साल दो हज़ार बीस का ऑक्सफोर्ड हिंदी शब्द चुना गया है? कोरोना समय में हमने अपने घर के काम खुद किए, अपनी ज़रूरतों को कम किया और आत्मनिर्भर बनकर दिखाया। अब बच्चों जरा बताओ कि नीचे दिए गए कामों में से क्या-क्या तुम खुद कर सकते हो। अपना बैग खुद उठाना, अपनी कमीज़ के बटन खुद लगाना, अपनी कापियों किताबों पर खुद कवर चढ़ाना, अपना बिस्तर खुद सही करना, अपनी अलमारी को सही करना। अगर तुम और भी कई कामों में आत्मनिर्भर हो तो ज़रूर बताना। चलो अब सीखते हैं मधुबनी पेंटिंग। बच्चों, आप जो ये चित्र में देख रहे हैं ये हैं मधुबनी पेंटिंग। अभी बच्चों आप बनाओ स्वयं मधुबनी। यहाँ पर आप मधुबनी पेंटिंग स्वयं बनाएंगे। बच्चों आप चावल का आटा लेंगे, उसमें कलर मिलाएंगे और बच्चों से मिलाकर यहाँ पर चिपकाएंगे। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.